दोस्तों, अब तक मैंने आपको पुराने एरोस तैयार करने के लिए लगने वाले सभी साहित्य का, जिनका हमें अपने एरो को रिपेयर करने में इस्तेमाल करना है, उसके बारे में पूरी जानकारी सिलसिलेवार तरीके से दी है। साथ ही साथ मैंने आपको एरोस को किस तरीके से रिपेयर करना है और उनके लिए क्या-क्या सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी इसके बारे में पूरे सिलसिलेवार तरीके से जानकारी दी है। उसमें एरो का चुनाव करना और उनमें से जो ख़राब एरो हैं उन्हें निकाल देना और जो नए एरो बनाने हैं उनके लिए जो भी हमें मेहनत करनी है वो सब मैंने दो भागों में आपको बताया है। अब दोस्तों चलिए आगे चलते हैं तीसरे भाग की तरफ, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि इन सभी एरोस को किस तरीके से हमें रिपेयर करना है और हमें कितना समय लगा। हमारे आर्चर्स ने पूरी मेहनत कर कर इस पूरे कार्य को एक दिन में पूरा किया है। हालांकि ये असंभव कार्य था, लेकिन फिर भी हमारे आर्चर्स ने पूरी मेहनत के साथ सीखा है और सीखते सीखते उन्होंने खुद ही एरोस को रिपेयर किया है। दोस्तों, आप यहाँ देख रहे हैं कि किस तरीके से हर एक archer अपने अपने विभाजित किए हुए कामों को कर रहा है। जैसे कि सबसे पहले है शाफ्ट का सिलेक्शन करना, चुनाव करना, उसके बाद शाफ्ट को कट करना और कट करने के बाद में उसके साइज़ के हिसाब से उसके अंदर अगर छेद नहीं है तो उसे ड्रिल मशीन से छेद करना और छेद करने के साथ साथ उसको फ्लेचिंग अगर नहीं है तो फ्लेच लगाना। यहाँ पर ये चीज़ें ध्यान देने योग्य हैं कि जो भी एरो हैं वो सीधे ही हों, तभी आप उन्हें रिपेयर करें। टेढ़े मेढ़े एरो को रिपेयर करके अपना समय बर्बाद ना करें। आप देख सकते हैं एरो की अलग-अलग कैटेगरी हैं, जिसमें कि एक रबर के फ्लेचेस वाले हैं और एक हैं जो दूसरे एरो हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं archer जो है एक एरो की नोक निकालते हुए नजर आ रहा है। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि archer एरो की सफाई कर रहा है और जो उसके एक्स्ट्रा पार्ट है उन्हें हटा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक सर्विंग जिग का इस्तेमाल किया है और उस सर्विंग जिग के मदद से मैं जो फ्लैचेस की मार्किंग है वो मैं कर लूँगा। आप इसके लिए चाहें तो किसी कलरफुल स्केच पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास पेंसिल है तो आप उससे भी मार्क करके तीनों फ्लैचेस को एक ही बराबर मार्क करना ज़रूरी है, ये आपको ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरीके से आपको मार्क करके रख लेना है। अब यहाँ पर जो है फटे हुए एरो को किस तरीके से जोड़ना है ये बताया जा रहा है। आप फेविक्विक फेवी बॉन्ड का इस्तेमाल करके आप इसका इस्तेमाल करके जोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बाम्बू है बाम्बू में फेविक्विक का ही इस्तेमाल करना है और इसी दिखाए गए तरीके के अनुसार धीरे-धीरे फेविक्विक लगाते हुए आराम से इसे करते जाना है। दोस्तों थोड़ी बहुत फेविक्विक हाथों में लग सकती है तो चिंता ना करें, अपने हाथों को आप साफ़ कर सकते हैं। अब जो भी टूटा फूटा भाग होता है उसे हमें कट कर लेना है। यहाँ पर फेवी बॉन्ड का इस्तेमाल करना दिखाया है। आप देख सकते हैं कि जो archer है वो फ्लैचेस को चिपकाने के लिए फेवी बॉन्ड का इस्तेमाल करते हुए काम कर रहा है और वो धीरे-धीरे करके सारे फ्लैचेस चिपका रहा है।
तो दोस्तों, आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से हमारे आर्चर्स ने वीडियोस में दिखाए अनुसार एरो बनाए हैं। और देखिए, Guru Drona Archery JALNA ने हमारे ये एरोज़ सभी archer ने मिलके बनाए हैं और ये हमारे archer हैं जो पूरी मेहनत से, पूरी शिद्दत से इन्होंने एरोज़ बनाए हैं। बनाते बनाते तकरीबन हमारे पास तीन सौ, साढ़े तीन सौ एरो थे जो हम रिपेयर कर रहे थे। हमने 90% काम रिपेयरिंग का कर लिया है, लेकिन फिर हमारे पास कुछ पॉइंट्स और कुछ नॉक्स कम पड़ गए हैं तो हम उसको आगे लगाएंगे। आर्चर्स हमारे फिर भी तैयार हैं। और दोस्तों यहाँ पर ही देखिए, ये जो एरो हैं, ये एरो हमारे फिनिश्ड हैं। ये छोटे एरोज़ हमने कट करके बना लिए हैं। इनको हमने फ्लैचेस लगाए हैं रबर के। देखिए कितने प्यारे फ्लैचेस हैं और कितने अच्छे से ये एरो बन के आ गए हैं। साथ ही साथ ये जो एरो हैं, ये हैं स्पिन विंस के, यानी कि जो प्लास्टिक की पीवीसी की विंस होती हैं उसके एरोज़ यहाँ पर रिपेयर हो चुके हैं और हमारे आर्चर्स ने ये तैयार कर लिए हैं दोस्तों। और ये भी देखिए, अलग तरीके के लंबे लॉन्ग टाइप के जो एरोज़ हैं वो भी यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए तैयार हो चुके हैं। दोस्तों ये जो एरो तैयार हुए हैं, इनका उद्देश्य archer को शूटिंग करते रहने के लिए प्रेरित करना है और जब archer अच्छे एरो लेने, लेने के लायक हो जाएगा तो फिर वो अपने खुद के नए एरो भी खरीद के इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन जब तक उसके पास में कोई और सुविधा नहीं है या फिर उस आर्थिक व्यवस्था नहीं है तो वो archer अपने एरो खुद बना के रिपेयर कर सकता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये तीसरा पार्ट भी समझ में आया होगा। इसी तरीके के ट्यूटोरियल्स हम हमेशा लेके आते रहते हैं। आप चाहें तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मिलेंगे ऐसे ही किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।